Hello students, welcome to ClassDesk. जैसे कि आपको पता है कि इस साल जो भी मेजर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, वहां पे जो एडमिशन होगा डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स में वो CUCET के थ्रू होगा। एंड आपको ये भी पता है कि जो आपके बोर्ड एग्जाम्स हैं वो 26 अप्रैल के ऑनवर्ड्स है, उसके बाद आपके होने वाले हैं। तो काफी सारे स्टूडेंट्स का एक कमेंट आ रहा था, सर हमें CUCET की या जो भी हमारे यूजी एंट्रेंसेज है उसकी थोड़ी थोड़ी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, लेकिन हमें सिलेबस का आइडिया नहीं है, जो डोमेन स्पेसिफिक पेपर होगा उसमें क्या चीज पढ़नी है। तो आज जो है इस वीडियो में आपको एक ऐसा लिंक देने वाला हूं, रिसोर्स देने वाला हूं, जहां पे आप थोड़ा बहुत भाई क्लैरिटी ले सकते हो, क्या सिलेबस हो सकता है, क्या आपके सैंपल पेपर्स हो सकते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ताकि थोड़ा बहुत आइडिया एंड अपडेटेड आप पहले से रहो। तो मुझे लगा ये CUCET एस्पिरेंट्स के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकता है, तो इसीलिए ये वीडियो बनाने का मैंने सोचा। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले जैसे कि आपको पता है जो एडमिशन होगा उसका प्रोसेस क्या होगा, आपके दो पार्ट्स एग्जाम में होने के चांसेस हैं, part A plus part B. देखो जो आपके प्रोग्राम्स होते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी या किसी भी यूनिवर्सिटी में बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, बीकॉम ऑनर्स होता है, इको ऑनर्स होता है, देन आपके physics honours, history honours, pol science honours. तो क्या प्रोसेस होना चाहिए, तो इसके लिए काफी सारे ऑफिशियल्स, काफी सारे न्यूज़पेपर आर्टिकल्स में ये अपडेट आया हुआ है ऑलरेडी कि पार्ट ए और पार्ट बी दो पार्ट में आपका एग्जाम होगा एंड उसके बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेगी। जो पार्ट ए होगा जो सबके लिए कॉमन होगा, जो एक एप्टीट्यूड एग्जाम होगा जिसमें आपका जीके होगा, वर्बल होगा, क्वांट्स होगा, एलआर होगा, इसके क्वेश्चंस होंगे जो हर एक स्टूडेंट को देने होंगे। इसकी प्रिपरेशन ऑलरेडी चैनल पे होनी स्टार्ट हो गई, आपने देखा होगा काफी सारी वीडियोस टाइम टू टाइम आ रही है जो आपके प्रिपरेशन में हेल्प कर रही होगी। देन हमारे सामने पार्ट बी होगा जो एक डोमेन स्पेसिफिक होगा, मतलब अगर आप पॉल साइंस में जाना चाहते हो तो पॉल साइंस रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, आप हिस्ट्री ऑनर्स करना चाहते हो तो वो वाले क्वेश्चन होंगे, आप बीकॉम ऑनर्स में जाना चाहते हो तो कॉमर्स के क्वेश्चन होंगे। एंड बच्चों को ये डाउट आ रहा है सर ये डोमेन स्पेसिफिक का थोड़ा सा आइडिया लग जाता ना कि क्या क्या चीजें पेपर में आ सकती हैं, तो काफी ज्यादा क्लैरिटी हो जाती है, क्योंकि जो आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो आपकी पार्ट ए और पार्ट बी का स्कोर एड ऑन होगा, फिर आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट मिलेगी जिसके बेसिस पे आपका कॉलेज, आपकी यूनिवर्सिटी फाइनल होगी। तो अब मैं आपको एक वेबसाइट दिखा रहा हूं जहां पे आपको एक बहुत डिटेल क्लैरिटी मिल सकती है about the complete domain specific paper. वहां पे सैंपल क्वेश्चन, एमसीक्यू सब चीज आपको मिल जाएंगी। तो आज मैं एक वेबसाइट देख रहा था चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी की, तो वहां पे भाई मेंशन है CUCET। Chandigarh university काफी पॉपुलर है, काफी सारे बच्चे यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं और इस यूनिवर्सिटी का जो CUCET अपडेट है उसका डिटेल देखते हैं। देखो इनका जो CUCET है उसका मतलब है Chandigarh university central entrance test. तो ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो इस साल हो रहा है वो वाला एग्जाम नहीं है, बट आपको काफी ज्यादा डिटेल्स यहाँ पे मिलने वाले, क्योंकि ये जो यूनिवर्सिटी है इसमें जो एडमिशन होगा वो इस पर्टिकुलर एग्जाम से होगा। ये अपना एक CUCET पेपर कराने वाले हैं जिसके थ्रू ये अपने डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स में एडमिशन देंगे। तो अब मैंने देखा कि इनके पास काफी सारे प्रोग्राम्स है, काफी सारे कोर्सेज है, जैसे बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग, कॉमर्स के कोर्सेज, बी फार्मेसी, उसके बाद इनके डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में कोर्सेज हैं। तो मुझे लगा कि हमें यहाँ पे क्या पता क्लैरिटी मिल जाए। उसके बाद जैसे ही मैं यहाँ पे सिलेबस वाले टैब पे आया तो सिलेबस वाले टैब पे भाई मैंने देखा कि इन्होंने बहुत डिटेल में अपना सिलेबस मेंशन किया हुआ है। तो यहां से आपको थोड़ी बहुत क्लैरिटी मिल सकती है, क्योंकि जो आपका एक्चुअल CUCET होगा सेंट्रल यूनिवर्सिटी वाला, वहां पे भी मोर और लेस ऐसे ही क्वेश्चंस, यही सिलेबस रहने वाला है। तो इस लिंक को भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया इस यूनिवर्सिटी का, ताकि आप भी जाके वहां पे चेकआउट कर पाओ। तो फॉर एग्जांपल लेट्स से आपको भाई इको ऑनर्स में जाना है, तो इको ऑनर्स में आपका सिलेबस क्या हो सकता है, यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे इन्होंने पूरा सिलेबस मेंशन कर दिया कि क्या-क्या टॉपिक के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो यहाँ से आपको काफी क्लैरिटी मिल जाएगी। फॉर एग्जांपल मान लो आपको अप्लाई करना है बीकॉम में, तो आप जैसे ही यहाँ पे नीचे आओगे, यहाँ पे कॉमर्स का सिलेबस है, तो कॉमर्स में इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि कुछ टॉपिक अकाउंटिंग के यहाँ पे आपके सामने है। उसके बाद इन्होंने इकोनॉमिक्स का सिलेबस डिफाइन कर दिया है। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे इन्होंने बिजनेस स्टडीज के कुछ टॉपिक दे दिए। तो इन सबके मिक्स क्वेश्चन आपके जो है बीकॉम और बीकॉम ऑनर्स वाले प्रोग्राम में यूज होंगे। इसके बाद लेट्स से आप है जो हिस्ट्री ऑनर्स में जाना चाहते हो, तो हिस्ट्री ऑनर्स के इन्होंने सिलेबस दे दिया कि इन इन टॉपिक से हम लोग आपके एमसीक्यू क्वेश्चन पूछेंगे। मान लो आप अप्लाई करना चाहते हो किसी और कोर्स में, पॉल साइंस ऑनर्स में, तो यहाँ पे पॉल साइंस का पूरा का पूरा सिलेबस है। तो आप क्या कर सकते हो, जो भी कोर्स में आपका इंटरेस्ट है आप यहाँ पे जाओ, उनका पूरा का पूरा सिलेबस देख लो, क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ताकि आपको एटलीस्ट एक आइडिया तो लगे कि जो आपका एक्चुअल exam होगा उसमें अगर डोमेन स्पेसिफिक होगा तो क्या क्या चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं। उसके बाद क्या टाइप के क्वेश्चन हो सकते हैं, तो इन्होंने अपनी वेबसाइट पे वो भी ऑलरेडी गिवन है, CUCET sample paper के नाम से टैब है, अगेन मैंने इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो यहाँ पे आप जैसे ही चेकआउट करोगे, लेट्स से आपको बीकॉम ऑनर्स के देखना, तो आप जैसे यहाँ पे रीड मोड पे क्लिक करोगे, इन्होंने आपको एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन भी दे दिया है, ताकि आपको यह आइडिया लग जाए अच्छा इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे बन सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो control function of management implies, चार ऑप्शन है, to bring harmony, to keep the workforce satisfied, to dictate the subordinates, to take the corrective action. उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो मैस्लोज नीड हायरार्की थ्योरी किससे रिलेट करती है, मोटिवेशन, लीडरशिप, कम्युनिकेशन या डायरेक्टिंग। उसके बाद इस तरह के इन्होंने यहाँ पे अकाउंट्स के भी कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, which of the following is shown in profit loss appropriation account, तो income tax, depreciation, doubtful debts या फिर जनरल रिजर्व। तो इस तरह के इन्होंने क्वेश्चन दे दिए, तो आपको एटलीस्ट ये तो आइडिया लगा अच्छा इस टाइप के एमसीक्यू क्वेश्चन डोमेन स्पेसिफिक में हो सकते हैं। लेट से आपको अप्लाई करना है इकोनॉमिक ऑनर्स में, तो उसके भी उन्होंने सैंपल क्वेश्चंस दे रखे हैं यहाँ पे। तो इन क्वेश्चंस को एक बार गो थ्रू करो, तो इससे क्या होगा आपको क्लैरिटी मिलेगी, हाँ यार इस तरह के क्वेश्चन मेरे exam में पूछे जा सकते हैं। मान लो आपको जाना है इंग्लिश ऑनर्स में, तो इंग्लिश ऑनर्स का भी इन्होंने सैंपल पेपर दे दिया है कि क्या क्या टाइप के क्वेश्चन है। तो हर बच्चे के लिए जिस भी कोर्स में आप जाना चाहते हो, यहाँ पे भाई इंफॉर्मेशन लेने के लिए काफी अच्छा रिसोर्स है। जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तब तो डेफिनेटली हम लोग भाई आपको टू द पॉइंट चीजें बताएंगे क्या क्या चीजें आएंगी। बट काफी सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो कहते हैं सर बोर्ड के एग्जाम्स में अभी भी डेट है, तो क्यों ना पहले से थोड़ा सा प्रिपेयर्ड रहें, थोड़ा सिलेबस का आइडिया ले लें, टाइप ऑफ क्वेश्चन हमें पता हो किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो इस यूनिवर्सिटी की जब मैं वेबसाइट स्क्रॉल कर रहा था तो मुझे लगा यहाँ पे इन्होंने अपने हर एक स्टूडेंट के लिए जो भी ट्वेल्थ के बच्चे हैं काफी काम की चीजें हैं, साइंस के भी, आर्ट्स के भी, कॉमर्स के भी, हर एक कोर्स के इन्होंने सिलेबस डिफाइन किया हुआ है, सैंपल पेपर दिया हुआ है। तो मुझे लगा क्या पता है आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल हो एंड थोड़ा बहुत आपको हेल्प हो कि किस तरह का एक्सपेक्टेड पेपर जो आपका CUCET होगा उसका हो सकता है।
तो आई होप आपको भाई काफी ज्यादा हेल्पफुल लगी होगी ये वीडियो। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है ताकि आप सिलेबस, sample पेपर को रेफर कर पाओ, टाइप ऑफ क्वेश्चन को देख पाओ। इसके अलावा टाइम टू टाइम आपने देखा है चैनल पे सारी की सारी वीडियोस आ रही हैं, प्रिपरेशन रिलेटेड भी, नॉलेज रिलेटेड भी, कॉलेज रिलेटेड भी, यूनिवर्सिटी रिलेटेड भी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आए, कोई भी अपडेट आए तो आप सबको हम लोग इन्फॉर्म कर पाए एंड आप एक बेटर डिसीजन ले पाओ। So thank you so much, all the best and keep preparing. जो भी आपको टाइम मिल रहा है, जो भी एक्स्ट्रा टाइम है, उसमें थोड़ा बहुत पढ़ते रहो। जो CUCET की मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां पे जितने भी टॉपिक्स कराए जा रहे हैं उनके वीडियोस देखो, क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो ताकि आप थोड़ा सा भाई आगे रहो। जब एकदम से अनाउंसमेंट्स होंगी तब भाई सारे लोग तैयारी करेंगे एंड आपके पास एक एज होगा जो आपको फाइनल रिजल्ट में काफी ज्यादा हेल्प करेगा। So take care, good luck.